हेलो दोस्तों स्वागत है आज की एक नई वीडियों दोस्तों आज मैं आपके सामने ले करके आगे हूँ पूरा प्राशन आपको आजाएगा इतना अच्छा ये question paper है तो time तीन घंटे का दिया गया है maximum mass 70 का दिया गया है class 10 section यहां से ही start होता है ठीक है एकदम new pattern पर based question paper है चलिए देखते हैं where was lentchos, how situated lentchos का घर कहाँ पर स्थित्था दोस्तों आप सभी के सामने दिख रहा है, हूँ सूक डाउन दा हेमलोग ट्री, हेमलोग के पाउधे पर कौन सूक डाउन करता था, क्रो, मिना, कुको, फैराट, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, क्रो, ठीक है, चले देखते हैं तीसरा क्यूस्चन, तीसरा क्यूस्चन है, आप सभी के सामने, फाइर एंड आइस, फाइर एंड आइस के लेखक कौन है, तो यहाँ पर राबर्ट फ्रोस्ट इसका राइट आंसर है, ठीक है, चाओथा क्यूस्चन देखो, वेन वाज दा इनॉग्रेशन डे, तो इसका राइट आंसर है दोस्टों, आप सभी के सामने दिख रहा है, दस माई, पहली बात मैं उम्मीद करता हूँ, यह सब आपको आते होंगे, इतना अच्छा यह क्यूस्चन पेपर है, बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है दोस्टों, ऐसे ही क्यूस्चन आपके बोड़ एक्जाम में आने वाले हैं, तो इसका राइट आंसर है दोस्टों, ठीक है, देखते हैं आपर छटों क्या है, यानि कि एननी के पास कितने भाई वेहन थे, तो यहाँ पर राइट आंसर है ठीक है, पहला इसका सही आंसर है, मारगोट फ्रेंग, ठीक है, सात्वाँ देखो, वाट वाज एमंडा डूइंग, एमंडा क्या कर रही थी, ठीक है, तो पहला आपसन देखो, विटिंग हर नेल्स, सर्चिंग हर वैक, हंचिंग हर सोलजर्स, अलाप देखो, तो इसका राइट अंसर दोस्तों, आलाप देखो, ठीक है, देखते हैं, आठवा क्या है, वो निल्स टू अनादर, मैन, एनिमल, वोथ, एंड बी, नॉन अफ देखो, तो इसका राइट अंसर दोस्तों, मैन, ठीक है, देखते हैं कि रहामा question what is the fog compared to यानि कि fog की तुलना किसके साथ की गई है cat के साथ, dog के साथ, monkey के साथ, lion के साथ cat is the right answer ठीक है देखते हैं रहामा question what did world leave is bus ride, car ride, truck ride, cycle ride तो right answer है दोस्तो car ride ठीक है यहाँ पर देखो bus ride है इसका right answer दोस्तों इसका bus ride is the right answer ठीक है अब देखते हैं तेरहामा question what was Gotham Woods's early name सिध, साथू, सिधार्थ, सिधार्थ तो इसका right answer दोस्तों सिधार्थ ठीक है देखते हैं चगदावा question आप सभी के सामने दिख रहा है who was a tricky, a cat, a dog, a monkey, a rabbit तो इसका right answer दोस्तों tricky was a dog ठीक है अब देखते हैं पंद्रहामा question who was the writer in the story, अजीश सिंग, हरी सिंग, अनिल, कपिल सर्मा तो अनिल is the right answer ठीक है सुलामा question देखते हैं ग्रिफिन वाज, आफ्टेन, एक्टर, सौब, कीपर, साइंटिस्ट, लैंड़ॉट तो scientist is the right answer देखते हैं सत्रहामा question Richard Ebright was a actor, singer, engineer, scientist तो scientist is the right answer अठ्रहामा question देखते हैं Matilda's husband was a minister, a businessman, an officer, a pretty clerk तो an officer is the right answer उनिसवा question देखते हैं what was Bholi's real name प्रिया, गीता, सुलेखा, सीता तो सुलेखा is the right answer बीसवा question देखते हैं which crop was growing on Lenchesfield corn, barley, rice, none of these तो corn is the right answer ठीक है दोस्तों तो अब चलिए देखते हैं section B most important है बहुत जादा खास है पूरे paper को ध्यान से देखिएगा please like और share जरूर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ में section B के question चलिए देखते हैं read the following passage carefully and answer the questions given below ठीक है नीचे देगाई पैसस को अच्छे से पढ़ना है और उसके नीचे देगाई questions का आपको answer देना है ठीक है प्रताप took a vow that until चिताओर was recovered he would lead a hard life he would not use gold and silver dishes at meal he would use the leaves of trees instead ठीक है यानि कि राणा प्रताप की समय का यहाँ पर बताया गए आप लोग इसे अच्छे से पढ़ली जेगा ठीक है his bed would be of straw and he would not have his word he ordered that no one should plough the fields and no crops should be grown in the country ठीक है he sought greatest valor in the battle of Haldighati with a small body of 22,000 raushwards he fought against the huge army of the Mughal emperor ठीक है अकबर and made himself immortal so he is honored even today for his spirit of sacrifice ठीक है यहाँ पर यह राणा प्रताप की दसा का वरणा यहाँ पर किया गया है उनके जंगल में रहने का हल्दिगाटी के युद्धिका ठीक है देखिए यहाँ पर कुछ क्वेस्चन्स दिये गए है आप लोग इने सॉल्व कीजेगा क्योंकि भईया आपको तो एकजाम देना है आप लोग बागी क्वेस्चन्स का अंसर धूड़िये मैं चाहूं तो पूरा आपको बता सकता हूं लेकिन आप लोग कहेंगे तो फिर मैं बाद में सॉल्व करा दूँगा ठीक है आप लोग इसमें धूड़ियेगा बहुत तीजी है दोस्तों सब मिल जाएगा एक्स्प्लेइन दा अंडरलाइन एक्स्प्रेशन यह जो नीचे दिया गया है इसको आपको एक्स्प्लेइन करना है फाउंड फाउंड आउट ए वर्ड इन दा पैसेज विस इस अपोजिट आफ क्यूर्ड क्यूर्ड का उल्टा इस वाक में आप इस पैसेज में ढूनना है कोई न कोई आपको सब दैसा मिल जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं 22 क्रिश्टन आंस्वर एनिवन आफ दा फोलोविंग नीचे दियेगा है किसी एक का आंसर देना है ठीक है किसी एक का राइट एन अप्लिकेशन टो फ्रैंशल लाफ्यास के लिए कुछ बैवस्था कर दे ठीक है बहुतीजी है लिख सकते हो अपने पिता जीस से आगरह करते हुए एक लेटर लिखो जिसमें उनसे कहो क्यों आपको कुछ किताबें और स्कूल का ड्रेस खरीद दें भाईया ठीक है तैसमा देखिए answer any one of the following in about 8200 words ठीक है यानि कि 80 से 100 सब्दों में आपको answer देना है write and report on the blood donation for freedom from disease in your school on the basis of the hints given below यानि कि यहाँ पर जो headings दी गई है न दूस्तों इन headings का use करते हुए आपको इस topic पर क्या लिखना है एक report बनाना है ठीक है 80 से 100 सब्दों में ठीक है दूसरा देखो write an article on the yoga a way of life on the basis of the given hints given below यानि कि यह जो headings दी गई है इनका उप्यों करते हुए yoga पर आपको एक article लिखना है यो करना क्या है दो में से किसी एक का ही answer देना है तो अराम से कर सकते हो ठीक है चलिए देखते हैं चाओ वीसमा question rewrite the following sentence by changing into indirect यानि कि नीचे दिए गए वाक्यों को आपको indirect speech में change करके लिखना है इसको आपको indirect speech में change करना है आप देखते हैं यानि कि capital letters का यूज करते हुए ये वाक जो है इसको punctuate करना है पंचुएट करना है जहाँ पर capital letter लगे वहाँ पर capital letter का यूज करते हुए इसको punctuate करके सही लिखना है अब देखते हैं d number translate the following into English इस्वर महान है वह सरव्यापी है उसने हमारे लिए चांद बनाया है उसने सूर बनाया है आदमी घर बनाता है परन्तु आदमी एक भी फूल नहीं बना सकता हमें इस्वर की पूजा करना चाहिए कितना easy है दोस्तों simple sentence है आप लोग आराम से बना ठीक है वी नमबर भेन हर सन डाइज किसा गोटामी गोज फ्रॉम हाउस तो हाउस वाट डज सी आस्क फोर डज सी गेट इट वाई नॉट ठीक है बहुत अच्छे क्वेस्टन है 30 से 40 सब्दों में आंसर देने 26 देखो आंसर एनी one of the following in about 60 वर्स में अपने आंसर का काराण भी बताना है 28 देखो राइट दे सेंटरल आइडिया आफ एनी one in the following एनीमल से फिर फोग में किसी पर भी आप एक सेंटरल आइडिया लिख देना दोस्तों या फिर राइट फोर लाइन पोएम एनी प्रेसर्वड इन योर सिलेबस अपने सिलेबस से कोई चार लाइन की पोएम लिख सकते हो अब देखते हैं तीसवा क्वेस्टन अब देखते हैं दूसरा आप लोग अब इस क्वेस्टन पेपर को सॉल्व किजेगा और अच्छे से एक्जाम दीजेगा पेपर की पीडियाफ चाहते हो तो भईया टेली ग्राम जॉइन कर लो लर्न विथार्पी के नाम से मिलेंगे आपके साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत